फ्रैक्शन है वन थर्ड और इसको हम डिवाइड कर रहे हैं फ्रैक्शन होल नंबर थ्री से। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जो वन थर्ड फ्रैक्शन है, जब हम इसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो एक पार्ट में इस वन थर्ड का कितना हिस्सा होता है। चलिए इसको क्विकली Number Line से देखते हैं। ये हम Number Line ड्रॉ कर रहे हैं, ये वो Number Line ड्रॉ कर रहे हैं, ये Number Line है। सपोज ये वाला पॉइंट है वो रिप्रेजेंट कर रहा है जीरो नंबर को, और ये वाला पॉइंट है ये रिप्रेजेंट कर रहा है वन होल नंबर को। फ्रैक्शन है वन थर्ड, तो हम इस पूरे, अ, जीरो से वन के बीच जो लाइन का पार्ट है इसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो रफली ये पहला इक्वल पार्ट, ये दूसरा इक्वल पार्ट, तो ये पूरा जो है पहला part, second part, third part, ये वाला पॉइंट ये पूरे को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है। ये पहला पार्ट हम ले रहे हैं, तो ये वाला जो पॉइंट है ये कौन से फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है किसको? वन थर्ड को। सो ये वाला पोर्शन वन थर्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और इस वन थर्ड को डिवाइडेड बाई थ्री का मतलब है इसको फिर थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, तो थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, तो कोई भी एक पार्ट हम लें, ये कोई भी एक पार्ट लें, ये वन थर्ड के थ्री पार्ट्स में से एक है। सपोज हम पहला पार्ट ले रहे हैं, पहला वाला पार्ट ले रहे हैं, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है वन थर्ड के जो थ्री सेक्शंस हमने किए एक सेक्शन को। अब हम ये जानना चाहते हैं ये पूरे होल का, यानी पूरे होल का कौन सा फ्रैक्शन है। तो हमने जीरो से वन थर्ड के बीच को हमने थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया था, तो बाकी जो है हमारे पास उसको भी थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा, ये, ये, ये और ये। जीरो से वन के बीच में जो लाइन सेगमेंट है कितने पार्ट्स में डिवाइड हो गया, one two three four five six seven eight nine, nine equal parts हैं। तो हम इस, इस येलो वाले को हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखना चाहते हैं, तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, कितने इक्वल पार्ट्स में हमने डिवाइड किया है, कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है, नाइन इक्वल पार्ट्स में, तो डिनोमिनेटर हमारे पास हो जाएगा नाइन। और ये येलो वाला कितना, क्या, कितना रिप्रेजेंट कर रहा है, वन रिप्रेजेंट कर रहा है, वन पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो न्यूमरेटर कितना हो जाएगा वन। सो वन थर्ड को जब हम होल नंबर थ्री से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, फ्रैक्शन वन नाइन। कोई होल नंबर है, सपोज हमारे पास होल नंबर है थ्री और हम इसको डिवाइड करना चाहते हैं, डिवाइड करना चाहते हैं फ्रैक्शन वन थर्ड से। सो यहाँ भी हम डिवाइड कर रहे हैं, पर ये कंसेप्ट इस कंसेप्ट से बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ होल नंबर थ्री है जिसको हमें फ्रैक्शन वन थर्ड से डिवाइड करना है, और हम इसका मतलब ये होता है कि वन थर्ड जो है कितने टाइम्स आ रहा है थ्री में, कितनी बार वन थर्ड को हम फिट कर सकते हैं थ्री में। आइए इसको भी Number Line की मदद से समझते हैं।
ये Number line है, अभी हमें थ्री होल नंबर है हमारे पास, तो हमें थ्री भी थ्री तक जो है लाइन कम से कम थ्री तक लेना पड़ेगा। सपोज ये पॉइंट रिप्रेजेंट कर रहा है जीरो नंबर को, ये रिप्रेजेंट कर रहा है वन होल नंबर को, ये रिप्रेजेंट कर रहा है टू होल नंबर को, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है होल नंबर थ्री को। लोकेट करते हैं हम फ्रैक्शन वन थर्ड्स, वन थर्ड को। सो इसके लिए हमें हर हर जीरो वन लेंथ का जो लाइन है उसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये थ्री इक्वल पार्ट्स, ये थ्री इक्वल पार्ट्स, ये थ्री इक्वल पार्ट्स। ये वाला पॉइंट जो है ये कौन से फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है फ्रैक्शन वन थर्ड को। सो ये स्टेप साइज वन थर्ड है। अगर ये स्टेप साइज वन थर्ड है और हम जानना चाहते हैं कि ऐसे कितने स्टेप साइज होंगे थ्री के अंदर, होल नंबर थ्री के अंदर, तो ये पहला स्टेप हो गया, ये दूसरा स्टेप हो गया, ये तीसरा स्टेप हो गया, ये चौथा स्टेप हो गया, ये पांचवा स्टेप हो गया, ये sixth, seventh, eighth, ninth. So one third कितनी टाइम्स है, कितने टाइम्स है थ्री में? जितने हमने स्टेप्स लिए हैं। कितने स्टेप्स लिए हमने? नाइन स्टेप्स लिए हैं। So three divided by one third is equals to nine. So one third जो है कितनी टाइम्स आ रहे हैं थ्री में? Nine times. आप देख सकते हैं पैरेलली कि one third divided by three, three divided one third, दोनों में फ्रैक्शंस इन्वॉल्व हैं, दोनों डिवीजन की प्रॉब्लम्स हैं, पर जो उनका सेंस है वो डिफरेंट है। हमें देखना है कि फ्रैक्शन को फ्रैक्शन से कैसे डिवाइड करते हैं। तो जो हमारी फ्रैक्शन से फ्रैक्शन को डिवाइड करने वाली प्रॉब्लम है वो इसके जैसी है, जैसे हम होल नंबर को फ्रैक्शन से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो चलिए अपना एग्जाम्पल लेते हैं। हमें डिवाइड कर, सपोज हमें डिवाइड करना है फ्रैक्शन सेवन थर्ड्स को फ्रैक्शन वन थर्ड से। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब वही होगा जैसे हमने थ्री को डिवाइड किया वन थर्ड से। हम जानना चाहेंगे कि वन थर्ड जो है कितनी बार फिट हो सकता है सेवन थर्ड्स में। इसका मतलब अगर हमने वन थ्री साइज के स्टेप्स लिए तो कितने स्टेप बाद हमें सेवन थर्ड्स मिलेगा। आइए Number line बनाते हैं। फ्रैक्शन है ये सेवन थर्ड है, थर्ड्स है, इसका मतलब ये आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। थ्री टू जा सिक्स, इसका मतलब Number line को हमें कम से कम टू और उसके बियॉन्ड ड्रॉ करना पड़ेगा। तो सपोज ये वाला Number line का पॉइंट जो है जीरो होल, होल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाला पॉइंट जो है वन होल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाला पॉइंट जो है टू होल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाला पॉइंट जो है वो थ्री होल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर हमारे पास क्या है, थ्री है। ओके, सो हम इन जो जीरो और वन के बीच में जो लाइन, लाइन का पार्ट है इसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, थ्री इक्वल पार्ट्स, यहाँ भी थ्री इक्वल पार्ट्स, यहाँ भी थ्री इक्वल पार्ट्स।
हर इक्वल पार्ट, ये ज़ीरो, ये वन थर्ड होगा, ये टू थर्ड होगा, सो ये हमारे पास हो गया वन थर्ड, ये हो गया हमारे पास सेवन थर्ड्स। तो ये Number line का ये पॉइंट रिप्रेजेंट कर रहा है फ्रैक्शन सेवन थर्ड्स को। अब हम देखते हैं वन थर्ड कहाँ पे है। तो ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है फ्रैक्शन वन थर्ड को। यानी इतनी जो लेंथ है, इतनी जो लेंथ है, इसका साइज कितना है, वन थर्ड। अब हम ये जानना चाहते हैं कि ये वन थर्ड स्टेप लेके हम कितने स्टेप लेने के बाद सेवन थर्ड पे जाएंगे। तो पहला स्टेप ये हो गया, पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप, पांचवा स्टेप, सिक्स्थ एंड सेवन्थ। तो सेवन स्टेप्स के बाद हम one third one third size के सेवन स्टेप्स लेने के बाद हम इस पॉइंट पे पहुंच पा रहे हैं, जो पॉइंट कौन से फ्रैक्शन रिप्रेजेंट कर रहा है, सेवन थर्ड्स। इसका मतलब सेवन थर्ड्स को जब हम वन थर्ड से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो नंबर आएगा वो कौन सा नंबर होगा, सेवन।